राशि की, जो dhanu rashi के जातक आज आपको ध्यान रखना कि बहुत सेंसिटिव है। छोटी छोटी बात आपको काफ़ी ख़राब लगती है और एक्सपेक्टेशंस आपकी इतनी हाई होती है कि लोग आपके खरे न उतरने से आपको दिक्कत होती है। किसी प्रकार का अगर पूंजी निवेश करते हैं, रिस्क लेते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। आज आपको उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है, पदोन्नत होगी, रोग और शत्रु विरोधी परास्त होंगे, कार्यों में मित्रों की मदद से अपार सफलता मिलेगी, शुभ कार्य एवं शुभ कार्य होने की संभावना बन रही, संततियों का लाभ मिलने का योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतते हैं, मध्यम मार्ग अपनाना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है, गुरु माता को वस्त्र या उपहार दें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक चार, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है और आज का पंचांग में जैसे सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सी तिथि है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, सारी बात हम आपको बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या फायदा मिलेगा ये भी बताएंगे। बारह राशियों के भी बारे में आपको विस्तार से बताएंगे कि आज की बारह राशियों के क्या कहता है, बारह राशियां, कौन विदेश जाएगा, किसका भाग्योदय होगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसको राजनीति के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिलेगी, ये सारी बात मैं आपको बताऊंगा। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नति होगी, सावधानियां क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा। आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 28 June 2024 दिन है शुक्रवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के पच्चीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के बाईस मिनट पर। चंद्रमा रहेगा मीन राशि में, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र है, कृष्ण पक्ष है, सौभाग्य योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है ग्यारह बज के छप्पन मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के बावन मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह दस बज के उनतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के चौबीस मिनट तक रहेगा और पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रमा है मीन राशि में। जो मीन राशि ले जाता है कि उनके लिए आज का दिन धन धान के दृष्टिकोण से अच्छा है। आज आपकी माली हालत अच्छी होगी, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, घर इत्यादि बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीदने का अवसर मिलेगा। तो देखा जाता है आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। राहु काल में किसी भी नए कार्य की शुरुआत न करें।
दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर दिशाशूल में यात्रा छोटी दूरी की है तो दही गुड़ खा करके यात्रा कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखें। और शुभ मुहूर्त में कोई भी नया कार्य करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज का महामंत्र है ओम श्रीम क्लीम महालक्ष्मी महालक्ष्मी एहि एहि सर्व सौभाग्य देहि में स्वाहा। यह जो महामंत्र है जगत के अधिष्ठात्री देवी माता लक्ष्मी जी का है। माता लक्ष्मी जी की कृपा से ऐश्वर्य, सुख, समृद्धि की प्राप्ति होती है। व्यक्ति काफ़ी यशस्वी होता है, प्रतिष्ठित होता है और माँ लक्ष्मी की कृपा से घर में सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इस मंत्र का आप जप नियमित करें। कमल गट्टे के माले से इस मंत्र का जप करें और प्रत्येक शुक्रवार दिन एक कमल का पुष्प माता लक्ष्मी जी को अर्पित करें। आप देखेंगे कि आपकी धन की स्थिति काफ़ी अच्छी होगी।